किसान भाइयों, इस समय हमारी धान की फसल लगभग Panicle Initiation Stage में चल रही है, मतलब गोभ की अवस्था में चल रही है। तो इसी समय हमारी फसल में कई प्रकार के कीट और बीमारियां लगने का खतरा सबसे ज्यादा रहता है, जिसमें कि कीट के प्रकोप को देखकर पहचान सकते हैं कि हमारी फसलों में अब कीट का प्रकोप हो गया है। मगर फ़ंगस जैसी बीमारियों की रोकथाम के लिए हमें Preventive में ही कोई ना कोई उपाय करना चाहिए। और फ़ंगस जैसी बीमारियां जैसे कि Sheath Blight या Blast जैसे रोगों के आने का खतरा बना हुआ है, तो फिर हमें अच्छे Technical का प्रयोग करना चाहिए, जैसे कि Strobin Group 11 और Triazole Group 3 की दवाओं का सुरक्षा के तौर पर Spray कर देना चाहिए, जिससे कि हमारी फसल को लगभग 70 से 80% तक की सुरक्षा मिल जाती है। मगर ये Technical बहुत सी कंपनियों की दवाओं में आते हैं, जैसे कि Syngenta Company के Amistar Top, इसका प्रयोग हम सुरक्षा के तौर पर कर सकते हैं। और अगर रोगों का प्रकोप बहुत अधिक हो तो जो बाली निकलती है तो बाली के दानों का रंग भी खराब हो जाता है और कई बालियों में दाने भरते ही नहीं है, मतलब दानों में फोक बन के आती है। सो इसलिए हमें Preventive में ही इस दवा का Spray करवा देना चाहिए, क्योंकि इस समय गोभ की अवस्था में एक छोटी सी बाली बन रही होती है और इस अवस्था में अगर हम फंगीसाइड की Spray नहीं करते हैं तो जो गोभ की अवस्था में बाली बनेगी तो वह वैसे ही निकलेगी। और हेडिंग स्टेज मतलब बालियां निकलने के बाद अगर हम फंगीसाइड की Spray करते हैं तो बालियां निकलने के बाद फंगीसाइड डालने का कोई भी फायदा नहीं होता है। मतलब अगर बाली निकलते समय फ़ंगस का अटैक हो जाए और दानों में जो फोक और दानों का रंग खराब होता है तो ये इसी फ़ंगस के कारण ही होता है। और इसलिए Amistar Top fungicide में दो अलग अलग एडवांस Technical दिए गए हैं, जो कि धान की फसल में sheath blight, blast, brown leaf spot, stem rot और ब्लैक शीथ रॉट जैसी बीमारियों को कंट्रोल करने में बहुत ही कारगर साबित हुई है। और इसके अलावा भी बाली में फोक बनने का कारण ये भी होता है, जैसे कि गोभ की अवस्था में केमिकल की Spray के साथ फर्टिलाइजर की Spray मिक्स करने से दानों में फोक बनने के चांस बहुत ज्यादा होते हैं। मतलब केमिकल और फर्टिलाइजर इन दोनों का एक साथ Spray नहीं करना चाहिए। और अगर फंगीसाइड की Spray करनी हो तो फंगीसाइड के साथ केवल इंसेक्टिसाइड की ही Spray करनी चाहिए, वो भी दोनों का अलग अलग घोल बनाकर और बाद में एक एक करके Spray पंप में डाल के Spray कर सकते हो। और अगर फर्टिलाइजर जैसे कि एनपीके या पोटाश या बोरोन की Spray करनी हो तो केमिकल से अलग ही Spray करनी चाहिए, क्योंकि अगर हम केमिकल के साथ फर्टिलाइजर मिक्स करके Spray करेंगे तो हमारी Spray के फटने के चांस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हो कि यहाँ पर फंगीसाइड के साथ एनपीके और बोरोन इन तीनों को एक साथ मिलाने से ये घोल फट के दही जैसा हो गया है। मगर हमारे कुछ किसान भाई रिएक्शन हुई दवाओं का भी Spray कर देते हैं, क्योंकि जब इतना खर्चा करके दवा लाते हैं तो Spray तो करेंगे ही, जिससे बाद में पत्तों में बर्निंग आती है और दवा का रिजल्ट भी अच्छे से नहीं मिलता है। और अगर बालियां निकल आई हैं तो लाल दानों के चांस भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और इसलिए इस समय केवल फंगीसाइड के साथ हॉपर वाली Spray ही करनी चाहिए और फर्टिलाइजर के साथ जैसे कि एन के या पोटाश या बोरोन के साथ केवल फर्टिलाइजर की ही Spray करनी चाहिए। और इसके अलावा भी गोभ की अवस्था में अगर हमारे खेत में पानी नहीं है तो भी दानों में फोक बनने के चांस सबसे ज़्यादा होते हैं। मगर इसके बारे में और जानने के लिए जो किसान भाई हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप भी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको हर एक फसल के बारे में सही टाइम पे सही जानकारी मिलती रहे। तो चलिए जान लेते हैं कि धान की फसल में Amistar Top ये काम कैसे करता है। सबसे पहले बात करते हैं कि Amistar Top के मोड ऑफ एक्शन के बारे में। तो Amistar Top ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम सिस्टमिक फंगीसाइड है, जो कि पत्तियों के द्वारा पूरे पौधों में अवशोषित होकर पौधों के सभी हिस्सों में तेजी से फैल जाता है, क्योंकि ये ट्रांसलैमिनर और जाइलम सिस्टमिक बेसिस पे काम करता है। और इसमें जो Technical आता है वो है अजॉक्सीस्ट्रोबिन अठारह पॉइंट दो परसेंट प्लस डाइफेनाकोनाजोल ग्यारह पॉइंट चार परसेंट और ये ऐसी फॉर्मुलेशन में आता है। और जो अजॉक्सीस्ट्रोबिन है ये अकेला ही कम से कम 10 से 12 बीमारियों को कंट्रोल करता है। और ये वर्ल्ड क्लास टेक्नोलॉजी जो कि पावर्ड बाय एमिस्टार टेक्नोलॉजी पर आधारित है। और सबसे बढ़िया टाइम इसका Spray करने का ये होता है कि जब धान की फसल गोभ की अवस्था में होती है या फिर एक दो परसेंट बालियां निकल चुकी हों। और इसके अलावा Amistar Top की Spray करने से पौधों में झंडा पत्ते एकदम स्वस्थ और हरे भरे रहते हैं, जो कि बालियों को सारे न्यूट्रिशन देते रहते हैं, जिससे दानों की सेटिंग अच्छी होती है, दाने भर के आते हैं, दानों का वजन भी अधिक होता है। और इसलिए कहते हैं कि झंडा पत्ता जितना स्वस्थ और हरा भरा होगा उतनी ही बढ़िया पैदावार होगी। और बात करें इसका प्रयोग करने का सही समय और सही मात्रा के बारे में, तो इसका धान की फसल में सही समय है कि रुपाई के 45 से 50 दिन बाद हम इसकी Spray कभी भी कर सकते हैं। मतलब जब लगता है कि खेत में बीमारी आने का खतरा बना हुआ है तब आप इसकी Spray कर सकते हो। और इसकी सही मात्रा लेनी है 200 सौ एम एल प्रति एकड़ को 150 से 200 लीटर पानी के हिसाब से। तो किसान भाइयों, यही सब कुछ था कि धान की फसल में Amistar Top fungicide के बारे में। धन्यवाद।